Hello everyone, welcome to kitchen champ. आज हम बेसन का हलवा बनाने जा रहे हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पानी लिया है और पानी उबल चुका है। पानी में डाल दिया है दो तीन धागे केसर के और फूड कलर डाला है। अब हम पानी और फूड कलर केसर को अच्छी तरह से उबलने देंगे। पानी हमारा अच्छी तरह से उबल चुका है। अब हम यहाँ पर एक कढ़ाई ले लेंगे। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम देसी घी ले लिया है और इस घी को आधा डालेंगे और आधा रख लेंगे। अब हम डालेंगे 300 ग्राम बेसन। तो एक कटोरी यानी ग्राम में नापें तो 300 ग्राम बेसन है। अब हम डालेंगे दो चम्मच सूजी, यानी हलवा हमारा बहुत ही दानेदार बनेगा। दो चम्मच सूजी की डाल देंगे तो तो सूजी हमने डाल दी है। अब हम अच्छी तरह से सेकेंगे। हमारे बेसन और सूजी को अच्छी तरह से घी के अंदर मिक्स कर लेंगे। बेसन को हम तब तक भूनेंगे कि अच्छे से खुशबू आने लग जाए बेसन के अंदर। तो अब हम जो आधा घी बचा के रखा था वो घी भी हमने डाल दिया है। अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बीच में हम छोड़ेंगे नहीं, लगातार चलाते रहेंगे। बीच में हमें छोड़ना नहीं है, स्पेटुला की सहायता से लगातार हम चलाते हुए भूनेंगे। तो बेसन हमारा अच्छी तरह से सिक चुका है, यानी कि घी को छोड़ दिया है। तो आप देख सकते हैं बेसन को भूनने में, सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब हम यहाँ पर चीनी डालेंगे, यानी 150 ग्राम, यानी एक कटोरी चीनी डाल दी हमने। अब हम अच्छी तरह से चीनी को मिक्स करेंगे बेसन के अंदर। चीनी हमें इस हलवे में पीसी हुई डालनी है। तो मैंने यहाँ पर मिक्सर जार में पहले पीस ली थी, उसके बाद में चीनी डाली है। तो दानेदार मोटे वाली चीनी डालेंगे तो बेसन के अंदर मिक्स नहीं हो पाएगी अच्छे से। अब हम डालेंगे जो हमने पानी उबाल के रखा था, जो फूड कलर और केसर के धागे मिक्स करके रखा था, वो पानी हमने डाल दिया यहाँ पर। अब हम पानी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम हलवे को लगातार चलाते हुए मिलाते रहेंगे ताकि गांठें ना पड़े हलवे के अंदर। बेसन का हलवा बनाना बहुत ही आसान है। बेसन का हलवा बच्चों को या बड़ों को सबको बहुत ही पसंद आता है। अब हम यहाँ पर डालेंगे हलवा का स्वाद बढ़ाने के लिए इलायची का पाउडर। डालने से हलवे का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। अब हमारा बेसन का हलवा रेडी है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। थैंक्स दोस्तों, tata, take care, bye bye. नई रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं।